ऐसी भी खबरें आ रही है, गुम हो जा रही है लाशें।
उनको कब्रिस्तान से निकाला जाता है उस लाश को। तो किस तरह से जो है देखिए लाशों में भी अदला बदला हो रहा है। अगर मुस्लिम का जो है वो लाश आ जाता है, उन्हें दफना दिया जाता है, बाद फिर उसके बाद उन लाश को अदला बदला करके कि अपना अपना खुद ही देख लीजिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं National India News और मैं हूं आपके साथ Paritosh Mall. कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश को संबोधित किया, लेकिन वो क्या कुछ सवाल छोड़ गए, इस विषय पर भी चर्चा करेंगे हम आज। और अस्पतालों का जो आलम है, लगातार मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। खबर ये भी आ रही है, कई चैनलों ने दिखाया है, लल्लन टॉप ने भी दिखाया है उसमें कि बहुत सारे लोग हैं जिनको जो लाशें हैं, जो परिजन के corona patient के लाशें हैं, उनके परिजनों को नहीं मिल पा रहे हैं, गुम हो जा रहे हैं, ऐसी भी खबर आ रही है।
बिल्कुल, ये जो है सरकारी अस्पताल का अभी जो हालात है परितोष, वो जग जाहिर है, वो हर कोई जान रहे हैं। और इस बात को लेकर कहीं ना कहीं कई लोगों का आरोप भी है कि एक जो है मीना देवी करके नाम जो है एक उनके पति थे, उन्होंने कहा कि हमारी पत्नी है जो हॉस्पिटल में एडमिट थी और कहा जा रहा है डॉक्टर से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि आपकी पत्नी की मौत हो गई, लेकिन वो मीना देवी की मौत हुई थी, मीना का जो वो टाइटल था कोई और मीना थी।
कोई और मीना की मौत हुई थी।
तो किस तरह से जो है देखिए लाशों में भी अदला बदला हो रहा है, क्योंकि कोविड के चलते जो वहाँ प्रोटोकॉल है हॉस्पिटल में, वो ये कहा जा रहा है डॉक्टरों के द्वारा कि आप लाश को खोल नहीं सकते हैं, तो लोग पहचानने में मजबूर हो रहे हैं। लोगों को जो है आप मुरादाबाद की देख लीजिए, उत्तर प्रदेश जो योगी के रामराज कहा जाता है, वहाँ के मुरादाबाद में अगर आप देखेंगे तो एक मुस्लिम के यहाँ जो है गैर मुस्लिम का गैर मुस्लिम का जो है वो लाश आ जाता है, उन्हें दफना दिया जाता है। बाद में जब पुलिस अधिकारी फ़ोन करके पता करते हैं तो वो बाद में उनको कब्रिस्तान से निकाला जाता है उस लाश को, फिर उसके बाद उन लाश को अदला बदला करके मतलब अंतिम संस्कार कब्रिस्तान में दफनाया जाता है।
अंतिम संस्कार किया।
तो ये सब सारी चीज़ें हैं जो देश की व्यवस्था है, देश में जिस तरीके से काम होनी चाहिए थी, जिस पर चर्चा होनी चाहिए थी, उस पर बातचीत नहीं हो रही है। आज पहले से भी अगर देखिए, इसमें मैं जन जनता जनता का भी दोष जनता का भी दोष मैं देना चाहूँगा, क्योंकि लोग जो है ना हिंदू मुसलमान के नाम पर, मंदिर मस्जिद के नाम पर वोट दिए हैं, अस्पताल के नाम पे वोट देते तो ये शायद हश्र देखने के नहीं मिलता।
कल खबर आई, कल खबर आई थी सद्दाम, सद्दाम कल खबर आई थी कि ऑक्सीजन की कमी कई हॉस्पिटल में दिल्ली में आ, कुछ घंटों में ख़त्म हो जाएगा। बाकायदा मनीष सिसोदिया ने लिस्ट भी जारी किया था। कौन कौन से हॉस्पिटल हैं जहां पर ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी?
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं परितोष, क्योंकि जिस तरीके से कल जो है डीडीयू हॉस्पिटल में 12 घंटे तक के लिए जो है ऑक्सीजन बचा हुआ था, बुरारी हॉस्पिटल है 8 घंटे के लिए बचा हुआ था, अंबेडकर हॉस्पिटल है 24 घंटे के लिए ऑक्सीजन वहाँ पर बचा हुआ था, आचार्य विक्षु हॉस्पिटल है वहाँ पर 10 से 12 घंटे के लिए जो ऑक्सीजन बचा हुआ था, दीपचंद बंधु हॉस्पिटल है, वहाँ पर आठ घंटे के लिए ऑक्सीजन बचा हुआ था। संजय गांधी हॉस्पिटल में बारह घंटे के लिए जो है ऑक्सीजन बचा हुआ था। L N J P hospital है, वहाँ पर भी बारह घंटे के लिए बचा हुआ था। बाबा साहब अंबेडकर हॉस्पिटल था, वहाँ पर आठ से दस घंटों के लिए जो है ऑक्सीजन बचा हुआ था। प्राइवेट हॉस्पिटल की अगर मैं जिक्र करूँ, बी एल कपूर, बात्रा जो है वेंकटेश्वर और उसके बाद स्टेफॉन्स, गंगाराम, होली फैमिली, मैक्स, बालाजी, तो यहाँ पर भी जो है कहीं पर चार घंटे, कहीं पर बारह घंटे, कहीं पे सोलह घंटे, कहीं पे चौबीस घंटे और बालाजी में तो अड़तालीस घंटे तक, यानी उसकी क्षमता कुछ ज़्यादा थी। और जो होली फैमिली था वहाँ पर भी चौबीस घंटे के लिए जो है ऑक्सीजन था, लेकिन उस चौबीस घंटे के बाद क्या हश्र रहा दिल्ली का, लोग इतने सारे दम तोड़ दिए।
खबर आ, सवाल ये भी उठ रहा है सद्दाम कि लोग कोरोना के चलते कम, लेकिन ऑक्सीजन की मात्रा में कमी के चलते ज़्यादा मर रहे हैं, क्या ये सही है?
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि इस बात को इस बात को लेकर कई डॉक्टरों का कहना है, चाहे एम्स के डॉक्टर हो, राम मनोहर लोहिया के हो, बी एल कपूर के हो, गंगा राम के हो, तमाम डॉक्टर यही कह रहे हैं परितोष कि जिस तरीके से अभी जो मतलब हाल है, डॉक्टर का यही कहना है कि अगर आप ऑक्सीजन लेके आएंगे तो आपको जान बचा पाएंगे।
जिस तरीके से ऑक्सीजन खत्म। तो अरविंद केजरीवाल ने भी ट्वीट किया था, फेसबुक पे भी लिखा था कि दिल्ली में क्राइसिस ऑक्सीजन के, केंद्र सरकार से मदद मांगी थी। तो क्या वजह कि सरकार, मोदी सरकार मदद नहीं कर पा रही है, ऑक्सीजन नहीं दे पा रही है, क्या वजह है?
नहीं तो इसको लेकर तो केजरीवाल सरकार को भी जवाब देना होगा ना जनता को। आपको जो सत्ता के सिंहासन पे बैठाया है अरविंद केजरीवाल को इस बात को लेकर सोचना चाहिए कि आप फिर किस लिए दिल्ली में सरकार बना के बैठे हैं। जब आप दिल्ली में दंगे होते हैं तो आप पुलिस को लेकर नहीं जाते, आप कहते हैं कि जो है केंद्रीय मंत्री या गृह मंत्री के अंडर में ये पुलिस आती है। आप कहते हैं कि जब कोरोना वैश्विक महामारी होती है तो आप जो है नरेंद्र मोदी पे ठिकड़ा फोड़ते हैं। तो आपका क्या काम रह गया सर, आपने क्या किया दिल्ली वासियों के लिए?
तो वो कह रहे हैं केजरीवाल अपने वीडियो में उन्होंने बोला है कि हर चीज़ की एक लिमिट होती है, यहाँ पर ज़्यादा केसेस आ रहे हैं।
देखिए ट्वीट ट्वीट देखिए ट्वीट ट्वीट खेलने से नहीं होगा। मनीष सिसोदिया आकर ट्वीट कर देते हैं, वहां अरविंद केजरीवाल आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं।
नहीं तो यहाँ पर डेली दिल्ली में पच्चीस हज़ार छब्बीस हज़ार केसेस आ रहे हैं, तो लिमिट दिल्ली का उधड़ गया।
हम्म।
अब ऑक्सीजन की कमी पड़ रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा पेशेंट पूरे देश से पेशेंट दिल्ली में आ रहे हैं, इस वजह से।
तो ये व्यवस्था तो केजरीवाल को भी तो करना चाहिए ना। और जहां जहां के मुख्यमंत्री है, जिन जिन राज्य के, चाहे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हो, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हो, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हो, और उसके बाद हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हो, तो और उसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हो, जहां जहां के मुख्यमंत्री है उनको खुद अपनी राज्य की जिम्मेदारी लेनी होगी। उनको खुद इन सब सारी चीज़ों को लेकर, चाहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सो रहे हैं, खाली ट्वीट ट्वीट खेलने से होगा कि इन सब सारी चीज़ों को लेकर आपको जो है आ, मदद भी करना होगा।
और सवाल ये भी उठता है कि अगर दिल्ली में कम हो गया, वो मदद मांग रहे हैं, तो केंद्र सरकार क्यों नहीं मदद कर पा रही है?
केंद्र सरकार की तो जिम्मेदारी है ही परितोष, और केंद्र सरकार को इसको लेकर सोचना चाहिए। और जो जहां पर जिस तरीके
लोग गुस्से में हैं कि केंद्र सरकार चुनाव में व्यस्त है।
जाहिर सी बात है, लोग तो सवाल करेंगे ना, लोग ने वोट वोट दे करके सत्ता में बैठाया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिर्फ राष्ट्र के नाम संबोधन में सिर्फ अपनी वाहवाही करके चले जाते हैं। यानी वो उस भाषण को आप सोलह उन्नीस मिनट, माफ़ कीजिएगा, उन्नीस मिनट का उस जब संवाद को आप सुनेंगे परितोष, तो आपको ये समझ में नहीं आएगा कि क्या बोला गया, क्या करने को बोला गया, क्या क्या कहा गया, क्योंकि वो साफ तौर पर उसका जो हल निकलेगा वो ये कहकर चले गए कि अपना अपना खुद ही देख लीजिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। ये थे हमारे साथ हमारे सहयोगी सद्दाम। इन्होंने से, इन्होंने बारीकी अंदाज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण को लेकर क्या कुछ कमी रह गई थी, किन किन सवालों का जवाब देना था, इसके बारे में बताया। अस्पताल में कहाँ कहाँ दिल्ली में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई है, कहाँ पर ख़त्म हो गई, इसके बारे में भी बताया इन्होंने। और सबसे ज़रूरी चीज़ इन्होंने ये बताया कि लाशें भी अदला बदली हो जा रही थी, अदला बदली हो जा रही थी, किसी और की लाश किसी और के पास चली जा रही है, कई लाशें पहचान में नहीं आ रही है। तो सरकार को इस समय चाहिए कि हर कदम फूक फूक के रखे और जो मरीज हैं, जो हमारे देश की आम जनता, उनके लिए ख्याल करें। शुक्रिया।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी।